अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज के वीडियो लेक्चर के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं बेसिक डेफिनेशंस, ठीक है, कि हमारे पास 1.3 टॉपिक है जिसके अंदर पढ़ेंगे बेसिक डेफिनेशन। तो बेसिकली बेसिक डेफिनेशन क्या है हमारे पास कि हम पूरे चार साल chemistry के अंदर कौन सी कौन सी टर्म्स को बार बार समझेंगे, ठीक है। बेसिक्स क्या हैं chemistry के कि हमें वो अ, अगले यूनिट्स को समझने के अंदर हेल्प करेंगे, ठीक है। सो, बेसिक डेफिनेशंस में आ जाता है मैटर क्या है आपके पास, एंड सो ऑन, एटम क्या है, मॉलिक्यूल क्या है, सुना सुना, कंपाउंड क्या है, सब्सटेंस क्या है, एलिमेंट क्या है, ठीक है, सिंबल्स क्या है elements की, ठीक है, एंड एलिमेंट क्या होता है, कंपाउंड क्या है, ठीक है, एंड मिक्सचर क्या होता है आपके पास, heterogeneous and, and solvent solute, okay, such type के, ठीक है, ओके। सो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो सबसे पहले डेफिनेशन है कि matter, as you all of know कि मैटर क्या होता है, ठीक है। फिर से पढ़ते हैं मैटर क्या होता है, बुक की डेफिनेशन क्या डिफाइन करती है इसको, okay. Matter is all around us, ठीक है, हमारे यहाँ वहाँ इर्द गिर्द जो भी चीज़ है वो मैटर है, ठीक है। मैटर क्या होता है, जो कि क्या जिसके पास मेस हो एंड ऑक्यूपाई स्पेस को, मेस मतलब उसका कोई ना कोई उसके पास मेस हो, उसका कुछ ना कुछ आपके पास वज़न तो नहीं, वज़न वेट कहते हैं, उसका कोई ना कोई मैस हो, ठीक है। एंड उसके पास क्या हो, तो वो जगह घेरे कोई ना कोई, ठीक है, वो कोई ना कोई जगह घेरे, ठीक है, वो कोई ना कोई क्या हो, वो जगह घेरे, ठीक है। एंड अर्थ पे जिस चीज़ का मैस होगा उसका वज़न भी होगा, ठीक है, जो चीज़ जिस चीज़ का मैस होगा उसका वज़न भी होगा, ठीक है। सो क्या करे, वो ऑक्यूपाई करे स्पेस को, क्या आपके जगह घेरे कोई भी चीज़ है, ठीक है। तो हम कहते हैं सॉलिड है, आपके पास पेन है, सॉलिड है, तो वो आप जेब में डाल दो, कहीं पे भी रख दो, वो क्या करेगी, जगह घेरेगी। तो वो क्या करेगी, जगह घेरेगी, मतलब ये मैटर है, ठीक है। आपने देखा है मैटर है, सॉलिड तो भाई पेन है। पानी ले लिया, पानी है तो वो क्या करेगा, आपने गिलास के अंदर पूरा जग भर दिया, अब उसके अंदर ज़्यादा पानी डालेंगे तो वो नहीं जाएगा, क्यों, क्योंकि उसने पूरी जग की जगह घेर ली, ठीक है, वो हो गया, ओके। अब आप देखें गैस को, आप कहते हैं बचपन से पढ़ते हुए गैस मैटर है नहीं है, तो आप कहेंगे गैस तो मैटर नहीं है क्योंकि हमारे यहाँ पर ऑक्सीजन पूरे यहाँ पर मौजूद है और हम वहाँ पर बैठे हुए हैं, ठीक है, तो गैस तो नज़र भी नहीं आती एंड हमें उसका मैस फील भी नहीं होता, कभी-कभी फील होता है, बाकी हमें, अ, वैसे नहीं होता। बट क्या गैस भी मैटर है? कैसे? आप एक प्रैक्टिकल करके, मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। आप सांस लेते हैं, सांस मतलब हवा को अंदर लेके जाते हैं, ठीक है। आप हवा को ज़ोर से अंदर ले लेके गए, ठीक है, हाँ, क्या आपने गैस को अंदर ली, अब आप किस पॉइंट तक लेके जाएंगे, आपने अंदर ली, अंदर ली, अंदर ली, आपका जगह बढ़ जाएगी लंग्स की। क्या आप इससे आगे हवा को अंदर लेके जाने जा सकते हैं? क्या अंदर इससे आगे हवा जाएगी आपके पास? आप कहोगे हमारे लंग्स की कैपेसिटी भर गई है। आपके लंग्स की जगह कैपेसिटी जो है, जगह थी वो हवा से भर गई है। मतलब हवा स्पेस को क्या करता है, जब आप उस हवा को बाहर निकालोगे, पूरी निकाल दी, अब आप फिर से अंदर डाल सकते हो एक मैक्सिमम पॉइंट तक, ठीक है, एक मैक्सिमम लंग्स की कैपेसिटी तक, ठीक है। तो उसके बाद आपकी लंग की जगह जो कैपेसिटी होगी वो बढ़ जाएगी, उसके बाद हवा अंदर नहीं हो पाएगी। टायर देख लो, टायर में जब आप हवा, या बैलून देख लो, बैलून के अंदर आप हवा भरते जाओगे, भर-, भरते जाओ, भर-, भरते जाओगे, एक पॉइंट ऐसा आएगा बैलून फट जाएगा। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा उस कैपेसिटी को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, ठीक है, वो उससे ज़्यादा उस हवा को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। मतलब इससे हमें ये साबित हुआ कि हमारे सांस करने वाले प्रैक्टिकल से कि हवा भी जगह घेरती है। And that thing which, uh, occupies space that is matter, ठीक है, वो स्पेस क्या मैटर है। आप कहते हो मैस हो किसी जिसके पास वज़न हो, आप क्या करो, आप हवा, आप क्या करो, टायर लो, टायर का वज़न करो, ठीक है, टायर लो, टायर का वज़न करो, उसका वज़न आ गया एक किलो, ठीक है। जब आपने उसके अंदर वो सूखा टायर था, अब इसके अंदर हवा डालो, इसके अंदर क्या करो, पंप वाले के पास जाओ, पंचर वाले के पास जाओ, उसके अंदर हवा डलवाओ। अब आप उसका जो वज़न देखोगे, उसका वज़न एक किलो नहीं होगा, एक kilo one point zero five K G, उसका या तो दस ग्राम बढ़ जाएगा, उसका पचास ग्राम बढ़ जाएगा, या सौ ग्राम बढ़ जाएगा, सौ ग्राम बढ़ जाएगा, पचास ग्राम बढ़ जाएगा। देखोगे उसका वज़न बढ़ गया, मतलब वज़न नहीं, उसका मेस बढ़ गया, ठीक है। तो उसका मेस बढ़ने की वजह क्या थी, उसकी क्या गैस के पास भी क्या है, मेस है, ठीक है, वो ऑक्यूपाई स्पेस कर रहा है, ठीक है। तो आपने बचपन से इन तीन चीज़ों को तो पढ़ा होगा, ठीक है, सॉलिड होता है, गैस होता है एंड लिक्विड होता है। बट इंटरेस्टिंगली नाइन्थ क्लास में आप एक और नई चीज़ के साथ फेमिलियर होगा, प्लाज्मा। एक और नेचुरल स्टेट ऑफ matter हमारी कायनात के अंदर पाई जाती है, आपकी सोच से भी बढ़कर वो है fourth state of matter, plasma. Plasma क्या है, फोर्थ स्टेट ऑफ matter है, मैटर की चौथी स्टेट। मतलब स्टेट किसे कहते हैं, व्हाट इज स्टेट? स्टेट हालत। तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि स्टेट होता क्या है, मैटर की सूरत हाल। स्टेट क्या है, उसकी सूरत हाल क्या है कि आपके पास जो मैटर है वो जगह घेर रहा है, किस सूरत हाल में जगह घेर रहा है। सॉलिड ठोस की सूरत हाल में, पानी लिक्विड यानी, अ, लिक्विड की सूरत हाल में, गैस की हवा की सूरत हाल में, गैस ठीक है, गैस मतलब गैसों की सूरत हाल में, या प्लाज्मा की सूरत हाल में, किस सूरत हाल में वो मौजूद है। पानी है, पानी क्या है, बर्फ़ की सूरत में है, लिक्विड की सूरत में है, गैस की सूरत के अंदर है, किस सूरत के अंदर है। तो that is state of matter. Matter किस स्टेट के अंदर पाया जा सकता है, मैटर किस स्टेट के अंदर पाया जाता है, ये अलग-अलग स्टेटें क्यों बनी है, इसका अलग-अलग बिहेवियर हमें मिला, इसकी अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ हमें मिली, इसके अंदर नए नए हमें चेंज मिले। So we call them this is the state of matter, new state of matter, इसकी न्यू प्रॉपर्टी हुई, कुछ चेंज आया इसके अंदर, ठीक है। सो प्लाज्मा एक चौथा स्टेट ऑफ matter है जिसके अंदर हमें नई चीज़ें मिली, ठीक है। And the different states of matter are due to difference of energy in increasing order.
हमें नई नई प्लाज्मा, ये वर्ड के क्या रहा है, the different state of matter, अलग अलग स्टेट्स ऑफ matter हमें क्यों मिली? जब एनर्जी के अंदर डिफरेंस आया इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर। कैसे समझाता हूँ उसको, ठीक है, इजी बात नहीं है समझाने की, ठीक है। जब आपके पास पानी है, आपने क्या बर्फ़ है, बर्फ़ आपके पास जो घर में चूल्हा है, हीट है, वो क्या करता है, वो एनर्जी देता है। एनर्जी क्या है, एबिलिटी टू वर्क या एनर्जी। तो आपके पास जो सनलाइट है या आपके पास घर में चूल्हा है जहाँ पे आग जल रही है, वो क्या दे रहा है, एनर्जी दे रहा है। आपके पास बर्फ़ का क्यूब मौजूद है, ठीक है। जब आपने इसको, अ, किसी भी, अ, हीट वाली ऑब्जेक्ट के ऊपर रखा, मैं लाल कलर ले लेता हूँ, ठीक है, लाल कलर लिया, ये चूल्हा जल रहा है इसके ऊपर, ठीक है, ये चूल्हा फ्लेम जल रहा है, फ्लेम के ऊपर आपने क्या किया, एक, अ, कोई भी एक पतीला ले लिया आपने, ठीक है, अ, you take अ पतीला, ठीक है, अ, I would like to take black colour, ठीक है, आपने पतीला ले लिया, ठीक है। सो पतीले के अंदर आपने क्या किया, पतीले के अंदर आपने पानी का क्यूब डाल दिया ये वाला, ठीक है, बर्फ़ का क्यूब डाल दिया ये वाला, ठीक है। तो जब आपने हीट दी, ये क्या होगा, ये पिघलेगा, ठीक है। जब ये पिघलेगा, एनर्जी क्या होगी, आपके पास new state of matter form होगा इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब एनर्जी जब आप दोगे आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब बढ़ाते हुए दोगे, ठीक है। ये इसकी एनर्जी क्या थी, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, ठीक है। जब आपने इसको टेम्परेचर दिया, मतलब एनर्जी दी, तो आपको न्यू स्टेट ऑफ matter मिला लिक्विड। ये क्या होगा, लिक्विड के अंदर कन्वर्ट हो गया, ठीक है, आपको लिक्विड के अंदर, ठीक है। फिर आपने कहा कि मुझे एनर्जी देते रहनी है, आपने चूल्हा चालू रखा, आपने चूल्हे को दिया, तो ये क्या हुआ, ये हवा के अंदर कन्वर्ट होता गया। ये क्या हुआ, वेपर के अंदर, ठीक है, कन्वर्ट होता गया। आपने ऊपर से ढक्कन दे रखा था इसको, ठीक है। ये क्या हुआ, आप देखते हैं धुआं निकल रहा होता है, भाप निकल रही होती है, तो वो भाप के अंदर कन्वर्ट हो गया, ठीक है। आप एनर्जी देते गए, आपको तीसरी स्टेट ऑफ matter मिल गई, ठीक है। कौन सी स्टेट ऑफ matter, तीसरी स्टेट ऑफ matter मिल गई, ठीक है। फिर आपने क्या किया, आपने कहा कि अभी तक ये पूरी गैस कन्वर्ट है, अभी तक मैं इसको जो है हीट दूंगा, एनर्जी दूंगा, ठीक है। आपने पता नहीं कहाँ कहाँ से एनर्जी लेके आया, आपने इतनी खतरनाक आग लगा दी यहाँ पर कि इसका टेम्परेचर और बढ़ता गया, और बढ़ता गया, और बढ़ता गया, और बढ़ता गया। जब इसका टेम्परेचर गैस होने के बावजूद भी एक घंटा दो घंटा आपने चढ़ा के रखा, बिल्कुल टाइट था, ठीक है, आपने उसको, अ, एनवायरनमेंट दिया, आपने दूर रखा, ठीक है, फटफट नहीं जाए, ठीक है, वो कोई मसला नहीं है, ठीक है। आपने बहुत ज़्यादा हीट दे दी इसको, दो हज़ार तीन हज़ार सेंटीग्रेड तक हीट चले गए। पानी गैस कब बनता है, सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर बनता है, आपने दो हज़ार सेंटीग्रेड तक लेके चले गए, थ्योरेटिकली लेके चले गए। तो ये क्या होगा, इसके जो atoms हैं, इसके जो अंदर का पानी की जो बनावट है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, वो क्या होंगे, हाइड्रोजन ऑक्सीजन के अंदर जो टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में इलेक्ट्रॉन, जैसा मैंने आपको बताया, इलेक्ट्रॉन इसके सब एटॉमिक पार्टिकल्स, इलेक्ट्रॉन और जो है आपके पास, अ, जो है आपका न्यूक्लियस है वो अलग हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन जो होगा वो आपके पास एटम से बाहर आ जाएगा, ठीक है। एंड ये आपके पास एक मिक्सचर बन जाएगा इलेक्ट्रॉन्स का और आपके पास atoms का, जिसमें से आपके पास खाली न्यूक्लियस बचेगा, ठीक है। हाइड्रोजन के atoms होंगे, सारे इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ जाएंगे। तो ये आपको क्या हुआ, आपने हीट दी तो आपको फोर्थ स्टेट ऑफ matter मिला, फोर्थ स्टेट ऑफ matter मिला आपको, ठीक है। तो मतलब आपको स्टेट ऑफ matter, एंड आज आपको पता है चार स्टेट ऑफ matter नहीं है, बाईस स्टेट ऑफ matter है हमारे यहाँ। आपको पता है आजकल हमारे यहाँ पर कितने स्टेट ऑफ matter हैं, बाईस स्टेट्स ऑफ matter हैं। मतलब हमने एनर्जी देते गए, एनर्जी देते गए, हमें अलग अलग स्टेट्स ऑफ matter मिलते गए, ठीक है। तो अलग अलग स्टेट ऑफ मैटर्स हमें आज तक मिल चुके हैं, बट चार जो शुरू के चार हैं, solid, liquid, gas and plasma, ये नेचुरल स्टेट ऑफ matter है। बट हमारी बुक के अंदर चैप्टर नंबर फाइव के अंदर स्टेट्स ऑफ matter I think, ठीक है, चैप्टर नंबर फाइव है, उसके अंदर हम चार स्टेट पढ़ेंगे, एक और पांचवा स्टेट ऑफ matter पढ़ेंगे जो कि आर्टिफिशियल स्टेट ऑफ matter है, वह बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ठीक है, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ठीक है। तो चार स्टेट ऑफ matter होते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमें क्यों डिफरेंट स्टेट्स ऑफ matter मिलती हैं। हमें आज के दौर में बाईस स्टेट्स ऑफ matter मिल चुकी हैं, ठीक है। आर्टिफिशियली हमने एनर्जी को चेंज किया, उसकी कंडीशन को चेंज किया, कहाँ पे प्रेशर ड्रॉप किया, कहाँ पे टेम्परेचर बढ़ाया, कहाँ पे उसकी वेवलेंथ कम कर दी, तो हमें नई स्टेट ऑफ matter मिल गई, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को मैटर समझ आ गया होगा क्या स्टेट ऑफ matter है, what does it mean, okay. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए bye bye, keep learning and keep exploring.